दादी माँ के बहुत ही आसान बेस्ट बत्तीस kitchen tips बहुत ही कमाल के हैं, ज़रूर सुनें। नंबर एक, अगर आप खूबसूरत और स्मार्ट रहना चाहते हैं तो अपनी खुराक में चावल और रोटी की मात्रा कम करके फलों की मात्रा बढ़ा दें। नंबर दो, दूध में काला जीरा डालकर खाने से जख्म जल्दी भर जाते हैं। नंबर तीन, ज़्यादा मिर्ची इस्तेमाल करने से इंसान की उम्र कम हो जाती है और जिन लोगों को बवासीर की दिक्कत हो, वह मिर्ची बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। नंबर चार, अरबी लोग नाक के अंदर तेल क्यों लगाते हैं? क्योंकि नाक में तेल लगाने से चेहरे की सुंदरता बढ़ती है और बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। नंबर पाँच, एक दिन में चार से पाँच काजू का सेवन किया जा सकता है। अगर आप इससे ज़्यादा काजू का सेवन करते हैं तो यह फ़ायदे की जगह नुकसान कर सकता है। नंबर छः, सुबह खाली पेट आम का शेक पीने से घुटनों का दर्द ख़त्म हो जाता है। नंबर सात, जिनका हाजमा ठीक ना रहता हो, उनको रोज़ाना गन्ने का रस पीना चाहिए। नंबर आठ, ईसबगोल का छिलका पानी में मिलाकर पीने से दिल को ताकत मिलती है। नंबर नौ, उल्टी को रोकने के लिए सौंफ के पानी का कुल्ला करें, उल्टी आना रुक जाएगी। नंबर दस, जो खीरा रोज़ाना खाता है, ऐसे बंदे को सांस की बीमारी नहीं होती। नंबर ग्यारह, जिन औरतों की स्किन खुश्क और रूखी हो, वह नाशपाती खाया करें। नंबर बारह, रोज़ाना तीस मिनट चहलकदमी करने से सैकड़ों बीमारियों से निजात मिलती है। नंबर तेरह, नाश्ते में रोज़ाना खजूर खाने से अंदरूनी कमजोरी ख़त्म हो जाती है। नंबर चौदह, बादाम का तेल हल्का सा चेहरे पर लगा लेने से सूरज की किरणों के नुकसान से बच सकते हो। नंबर पंद्रह, धूप में निकलने की वजह से चेहरे का रंग सांवला हो गया हो तो अंगूर का थोड़ा सा रस चेहरे पर मल लें। जब सूख जाए तो चेहरे को धो लें, चेहरा साफ हो जाएगा। नंबर सोलह, अगर दाएं बाजू में दर्द हो तो यह जिगर की कमजोरी होने की निशानी है। नंबर सत्रह, ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं। नंबर अठारह, अगर स्याही का दाग लग जाए तो दाग वाली जगह पर नमक लगाकर रगड़ो, दाग ख़त्म हो जाएगा। नंबर उन्नीस, पानी पीकर पेशाब करने से आपके गुर्दे साफ हो जाएंगे। नंबर बीस, गन्ने के रस में अदरक मिलाकर पी लो, गर्मी का एहसास ख़त्म हो जाएगा। नंबर इक्कीस, मक्खन को ठंडा करके एक चम्मच खा लेने से शरीर को गर्मी नहीं लगेगी।
नंबर बाईस, रोज़ाना चुकंदर खाने से पुरानी से पुरानी खांसी से छुटकारा मिल सकता है। नंबर तेईस, रात के वक्त दही का इस्तेमाल करने से बदहजमी हो जाती है। नंबर चौबीस, भैंस के दूध में खजूर डालकर पीने से बहुत जल्दी कद लंबा होता जाएगा। नंबर पच्चीस, नींबू का सेवन लीवर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। नंबर छब्बीस, दिन में थोड़ी देर नंगे पैर चलना चाहिए और अगर आप हरी घास पर नंगे पांव चलते हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा। नंबर सत्ताईस, निहार मुंह रोज़ाना नींबू और अदरक का पानी पीने से बढ़ता हुआ पेट कम होने लगता है। नंबर अट्ठाईस, जो रोज़ाना सुबह के वक्त एक टमाटर खाता है उसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होते। नंबर उनतीस, आम खाने के बाद ऊपर से पानी पीना है जैसे जहर खाना। आम खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए। नंबर तीस, रोज़ाना पाँव के तलवों और हाथों की हथेलियों पर तेल की मालिश करके सोएं। आप बहुत सारी बीमारियों से बचे रहेंगे। नंबर इकतीस, खजूर खाने के फ़ौरन बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हाजमा बिगड़ जाता है। नंबर बत्तीस, शीशे को चमकाना है तो आलू के छिलके से साफ़ करो, शीशा चमक जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।